लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकुन को प्रेस करें मैं इसे निर के अदिशन दे चुका हूँ कुछी दिर्मियस हो जाएगा इसके साथ रोई से अकेला मत छुड़ो मेरे इतने सालों के सर्वीस में ऐसा पेशन मैं आज तक नहीं देखा अगर हम इस से अकेला छोड़ते हैं तो यह अपने सर को खोड़ता है और वहां से निकलेवे खून से धीवारों पे नाम लिग देता है आप तक देखो कौन है विनाइग्राथोर विनाइग्राथोर एक निक फुलिस अफिज़ा रहे हैं कि विनाइग्राथोर जी आते हैं तो चार बच जाते हैं भाईया अंकल अंकल अपने बेटे रगु को पैचान सकते हैं आप ओ यह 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 अज़ारों बचरों में जब एक बचरा अपने बचले को आसानी से पचान सकता है तो मैं अपने बेटे को कैसे निवाचानाओंगा अज़ा बेटा ममी अब मजारा ममी अरे खाना का कर जाए ना कमेशनर साब के सब मीटिंगे इसे ड्राप करने के लिए आया था पैस बाई डैडी कर दो कर दो अरे ठीक समय पर आ गया आईए बच्चे के साथ बैटे आप दोनों की नजर उतार तो यूनिफॉर्म में ही नजर उतारनी पड़ते है आईए अंदर चलिए रखो रखो उटा बटा चलो उटा इधर ऐसे बैड़ जाओ भूत की नजर चोरो की नजर पड़ोसी की नजर सब लोगों की पुरी नजर से मेरे बेटे की मेरे पत्ती की रक्षा हो चलो थुको है पिए बर्डे तुर्यू है थी एक अठीड धी आ दे दूब एक रर पापा बेटा आज बर्डे करसे लगा बिटा तुम्हारे किसी फ्रिंड ने गिफ पर नाम नहीं लिखा खोल कर देखा है मैंने पता है उसमें क्या है क्या है पापा चार पुराने करचीफ चार प्लेंग कार्ट आठ गोठियां आठ पुराने कागर्स आठ आठाने आठ पेंसिल कुछ वो कुछ यह सब बेकर के हैं मैं समझ रहा था मैं खोल कर देखा लकिन तुम भी पीचे नहीं हो चोर कहीं का अरे अरे चार बच के रगु स्कूल में वेट कर रहा होगा क्या आप उसे लेने नहीं जाओगे यह डॉक्टर का अपॉइंट्मेंट कल भी ले सकते हैं ना अच्छा है हम अपने बच्चे को खुद नहीं लाकर दूसरे को लाने कहते हैं क्या ठीक है पूं चलो जी है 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 ममी के पेट में तुमारा चोटा भाई यह सगत पकड़ों गया तो उसे चोट लगेगी मम्मी शूज अतारो मम्मी अच्छे मम्मी शूज बैट कर तुमारे शूज नहीं निकाल पाएगी यह काम आच से मैं करूंगा तुमारा चोटा भाई आने वाला है न उसकी देखरेक वो करेगी और तुमारे देखरेक मैं कर लोंगा स्कूल जाएंगे डैली अब यह गर्जन काम से मुझे बाहर जाना पड़ रहा है मैं आच से तुमारे लिए एक रिक्षा अलेंज किया है तुम रोज उसमें बैटकर स्कूल चले जाना समझ गये अलो बेटा मैं तुमारा पिदाजी बोल रहा हूं तुम्हें फोन किया था फुल से स्टेशन को बालू बड़ा के तुम कोड़ गया हूं बेटा कुछ टबरी की बात है मैं दादा बन गया हूं और एक बैच्चे का सुधा तकरीपन 11 बज़े बच्चा पैदा हुआ है मैंने पड़ित से चक करवाया तो उसने बताया के बहुती अच्छा टायम है लिकर की बात नहीं है बच्चा बहुत तरकी करेगा बेटा जिस समय अपना रगु पैदा तो उसका जो रंग था ना उससे ज्यादा उससे ज्यादा इस बच्चे का रंग अच्छा है देखने में बिल्कुल अपने बाप जैसा लगता है देखो अब ज्यादा लेट मत करो जल्दी आजाओ कि ला है ओ अच्छी कह अच्छी आहीं है हाद ना नहीं हों रोटा पिटा अलंए अ हाँ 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 अ है हाँ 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 तुन्ति हो नाग बिल्कुल तुम्हार करें तुए नुछ करें थे झाल... कि रखड़ झाल... किर रखड़ प्रवार्श रखड़ रखड़ कर दो कर दो कर दो हुआ है दो कर दो झाल, झाल, झाल झाल, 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 झाल याल, झाल, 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 झाल झाल, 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 झाल symbol याल, झाल, पाप, बाप, आज हमारे college में function है आपको और मा को माँ ज़रूर आना है वहाँ कर Church की तो क्या पेटा, अपने भहिया को बुला लो ना भहिया, collector होने के नाते हमारे chief guest हैं वो तो आएंगे ही, लेकिन आप लोग? रगू, नाश्था किया क्या? कर लिया, मा. अरे, रुको, रुको, रुको. तुम्हें कितने बार कहा हैं कि तीनों एक साथ नहीं निकलना? लोगों की नजर बहुत बूरी होती है, जरा देख कर चलना चाहिए. पिता, A.C., बड़ा, I.A.S., छोटा, बेटा, डॉक्टर, सब एक साथ मिलकर बाहर निकलेंगे, तो लोगों की बूरी नजर पड़ेगी ही ना? पहले आप जाएए. येस, मेडम. एई, क्या है मा? कितनी बार कहा है, बटन ठीक से लगाय करो. बाई मा. ये क्या है, हाँ? रॉकेट किसने बेका है? ए, क्या है? मैंने ही उस राकेट का चुड़ा है. ए, सेक्यूरिटी, पकड़ो, पकड़ा हुचे. चुड़ो. किस्टा बेक, क्या कर रहा है है? छोड़ दो उसे. ये क्या है? वो राकेट नहीं है, सार. रिक्वेस्ट लेटर. लेटर? कॉलक्टर सर, मेरा नाम रामू है. मेरे पिता सवतंतर से नानी है. उन्हें पिछले पांच सालों से पिंचन नहीं मिला. वो बेड्रेस्ट पर है, इसलिए यहां नहीं आ सके. मैं कई बार अपनी बात आप तक पहुंचाना चाहा. मगर आपके लोग पहले तो मुझे अंद का पेंशन रिलीज हो जाता है, तो मैं और मेरी फैमिली आपका बहुत धन्यावाद करेंगी सर. इस दुनिया को चार आदमी बस हैं. अपने रिक्वेस्ट लेटर को रॉकेट के जरीए मुझे तक पहुंचाने का तुम्हारा ये एडिया मुझे पहुत पसंद आया. पैसा पूशा था? नहीं, नहीं सर. नो, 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 जूट मत बोलो. तेरे बारे में जानता हूँ मैं. ये पहली बार नहीं, कई बारा इसा हुआ है. तुम्हारी फैमिली का पोजिशन जानता हूँ मैं इसलिए चुप रहा आज तक. ए तरा आओ, तुम जा कर इसका फाइल लेकर फॉरन मेरे पास पहुचाँ. अभी इसका फाइनल करना है। सुनना तक नहीं चाहता है, अब जा कर फाइल हु. अब मैं माननी ये डिस्ट्रिक कलेक्टर रगर्वाम जी से निविदन करता हूँ कि ओमाइप पर आएं मेरो त्यारे छात्रों और छात्रा हो बोर्ष ए अब मैं दर्ण के नाति इस कॉलेज को आने के लिए एक्सप्ट किया मगर यहां कदम रखते ही मैं भी आप ही की तरह एक स्टुडेंट बन गया किसी जमाने में जब में भी आप ही की तरह स्टुडेंट था कोई माइक पर आये तो मैं भी आपी की तरह खुब चिलाया करता आज कॉलेज में जो डिबेट कंपिटेशन हुआ था उसमें हिस्सा लेने वालों ने यहां के सभी लोगों को बहुत इंप्रेस किया लेकिन रिजल्ट में दो नाम ऐसे हैं जिन्होंने सेम मार्क्स स्कोर किये हैं और उन दोनों में से अब मुझे सिर्फ एक नाम इनाउंस करना है मैं आपसे एक बात कहता हूँ मेरी बात पर ध्यान दीजे जो यहां हारे केवल यही हारे जिन्दगी में नहीं जहां तक सुरिया का सवाल है डिबेट कमपिटिशन में इन सब में उसने जो कहना था कमांडिंग के साथ कहे दिया इसलिए उन दोनों में से एक नाम सुरिया का है वैसे ही जहां तक पिरिया की बात है उसने जो कहना चाहा उसमें एक intellectual touch था बस जो मुझे पसंद आ गया हर एक विशय में commanding जरूरी है और अगर intellectual से आप लोग काम ना ले तो जिन्दगी आगे नहीं बढ़ सकती अगर मेरी ये बातें तुम ध्यान में रखोगे तो आने वाला समय तुमारा होगा लेकिन intellectual से काम लेने की वज़े से प्रिया को 10 पॉइंट मैं अपनी तरफ से ज्यादा दे रहा हूँ इस तरह प्रिया आज के competition की winner होगे इस तो प्रिया कमंट दबाए है हुआ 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 है हुआ है अरे यह क्या कर दिनों ने सिप नाम की collector है क्या तुमको हरा दिया है उसकी बारे में क्या जानते हो तुम वो एक आईएस आफिसर है और हमारे इस फंच्छन का चीफ गेस्ट है उसका decision एकदम करक्ट है समझे अरे शुरिया भाईया यह क्या अभी तक सोजाने नहीं नहीं सॉरी तुमको प्राइज नहीं देनी के वज़े से बहुत फिल हो रहे हो क्या नहीं तो आप महा मेरे भाई जैसे नहीं आए न आपने वही किया जो एक चीफ गेस्ट को करना चाहिए आपका decision बिल्कुल सही था मुझे गर्व है अपने भाई के decision पर आपने कोई गल्ती नहीं की और कभी आप गल्ती करते भी नहीं अगर तुम फिल नहीं हुए हाँ तो मैं हार गया ऐसा नहीं होना चाहिए अगर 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 कर वाना है कब जा रही हो मैं भी आउंगी रहे ए देखकर छिला ना अरे देखकर ही तो हम चल रहे ना सुरी डियर माफिश आता हूं एई सुरी के लिए वहां देखना तेरा फूल सच है हमेशा निगाहों में घूंगता रहता है क्या बात है इस उमर में एक लड़का लड़की से क्या पूछता है तुझे मालू में है जाओ यार तुमको अलग से कहना है का जाओ मैं मुझे भी जाने के लिए क्या मैरे भाई के बारे में घलत बाते कहीं है ना तुमने उसलीए तुम्हारा प्राइज उसको दे दिया उन्होंने हमें बुरा लगा है तुम अपने भाई को कितना चाहते है या हम सब को पता है?! मजग में ऐसा के दे माफ कर दिले यार चल चल पहने दे अरे मजब छोड़ो यार कल पूरी रात मुझे तो नी दीन नहीं आई क्यों क्यों एड गर्ल डिस्टरब्ल में विच गर्ल अरे वही रहे कॉलेज फंक्च में इसका अप्राइज शिनकर ले गई इसको प्रिया वही अरे यार सिर्फ तुझे ही नहीं सारे कॉलेज को डिस्टरब कर दिया और इसे भी है अरे उसके बारे में ज्यादा क्यों सोचते हो तुम लड़कियों के जैसे ही प्रिया भी हां तुम्हार अप्राइस लेगे करके तुम्हें उसपर घुसा है ना तुम इजरी रहो दोस् तुम मुझे कितने इसे देते हो यह मुझे मालूम है निचे उत्रो कैसे हो सुरिया इस लेटर को इंजिन कॉलेज के प्रिंसिपल तक एक चेर्मन होने के नाते तुम कुछ पहुंचा दो रेस्पांसबिट के साथ तुम प्रोग्रम फिनिश किये थे वैसे लेटर भी वहा अब ने अपने क्लैसेस को जाओ अच्छा हुआ है इसे रूम ग्रोंड फ्लोर पर मिला अगर फर्स्ट फ्लोर पर मिलता तो यह हमें कॉलेज में पानी तक नहीं पीड़े के लिए मेरे बाप ने तो मेरा लाइफ इंशूरेंस नहीं करवाया ना जाने क्या होगा हमारा यह अब कुमार तो में प्रिंडेंस के मिलने आया उसको हेल्प करने को आया नाम क्या है तो लिखना है है को मैरे उसे कैसे लिखते अचा है हाथ निकाल इपने मारे यैवा से लिखता क्वार उसको तोड़ दो उसके क्या दोर होते हैं कर रहे हैं ना आ आ आ आ आ मुझे इतना ही आता है इसे लिगने के लिए का ओ आ दो तीन से मेरी कमर में तरह दें डॉक्टर ने रश्टेले के लिए का था हाँ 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 क्यों इतना ले स्वारिया वो कार से उतार कर क्लास्ट्रोफ तक जाने तक कोई उस प्रणादा ने ना ला कितनी बात तुमसे कहना अरे दे लगता है यह बगर मार खाये नहीं रह सकते अब देखो तमाशा अब यहां मैं कालेज में हूं भया हमारे प्रिया को कुछ रड़कों ने चेड़ा है क्या करूं अब भी फूजा खतम करके पहुंच आऊंगा प्रिया को कार में बेटाओ ठीके जो कहा कर दूंगा प्रिया सुनो मा भाया आ रहा है तब तक कार में बेटाओ ए तिम लोग जाओ मैं बाल में होंगी बाईया वो लोग वहाँ है देखते क्या हो चलो किसी को भी नहीं चोड़ना एई सब लोगों को तुम देख लो उससे मैं देख रोंगा जिसने मेरे बहन को छेडा है कौन तुमें मालूँ मैं इंबी का बेटा हूँ कुछ नजर नहीं आता है क्या हूँ आज यह सच कर रहा है सब्सक्राइब कार में पेटी है और वो मुझे आउटर फोकस में नजर आती है तुम सब को तो आउटर फोकस ही नजर आएगा सिर्फ मैं जानता हूँ कि उसे फोकस में कैसे देखना है सुना था छेड़े तो मार खाते हैं लोग सिर्क प्रिया को देखने से इतना मार खा गये हैं वो लोग कॉलेंज को आया पड़ा लिखा सटिफिकेट लिया सिर्फ इतना हिस होजना है हमको वरना मार खाना पड़ेगा यार अरे कुछ देर तक वहां क्या हो रहा है समझ में नहीं आया था अगर कहे तो भी तुमको पर आगए जिन्दगी में ऐसे कई आएंगे जिनका हमें सामना करना पड़ेगा समझा मर्क को दिल होना चाहिए पहले सिग्रेट दो अाथ चाहिए पॏस फिसमिशी आपड़ेश filter अन अगर तुम लव करना चाहित हो तो कर लो हम थो वेडियो के तुमारा यहिन से हिंफ्ध वालों का काम है और तुम सब थोड़कर भागना चाहे हो लुँए तुम सब को तो तुम्हारे साथ आना है ना हम सब की नसीब में अगर मार खना लिखा है तो यहीं सही चलो अगा कि अगा कि अगा कि अगा कि हाथ में बॉल आ गया अब देख लो वह भी आ जाए यह नहीं दूसरी आ रहा है दोस्त एक्सक्यूस मी कुड़ियू गीव मी दबॉल अलो हिंदी में बात करना है क्यों तुम्हें इंग्लिश नहीं समझती नहीं बिल्कुल नहीं और तुमको मेरे को यह नहीं थोड़ा बॉल दीजे ना थोड़ा मतलब आधा करके देना है क्या है यह लोग मुझे शता रहे हैं हैं यह सब मुझे सता रहें है यह ज़ो कर कर बन्चे से सारिया ये कोल मुचे दे दो नसाचना गोल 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 जैसे सारिया ये कोल मुचे दे दो ना सोचना तेरे लिए बन्जाओ मैं तिम्सको दिन्दात के देल तुम मेरे सारि सारिया सारिया तेमी स्केले स्केटिंगा उस्से खेलने तुम आउना नाया तेमी सिखाऊंगा आउली रोज हम खेलेंगे सारिया सारिया वाँ को तेमी स्केटिंगा अर्णार तेमी स्केटिंगा ये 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 तुम आवे झाली की विल दो दोसे ऑंझा जो कि आप लोलाइब का विल दोचा कि अ? करते जिर का स्कराइपह ब सकते हैं अदर देना मेरा दिल पास माला मुझे गलत यह नश्काइप कंना हे यह दिने अंद दो तक पर क्या है यह तुम्हें मैं पीछ पीचे आया मै i to ye it नजरी पीचे भाते हैं तुनिया के लूब भैदी तो क्या इसके पीचे भाते हैं हो तईया, हो तईया फे स्वीटी सारा बदन है तुटी चलन तो हैं ये नाटी पीजे से देखों कोटी ये छोडी तुम देखने में हैं मिलती अगर तुम्हें चुप कर देखों तेरे पाप लापा है आती सामने सारी लड़कियां साथ तेरी मिलती ना वाप भी मैं देखों ना तेरी जैसी चोई नहीं तेरे जैसा हो ना वो तुम ही किरना हो ना तुझी को चारिये बस बस तुझी को चारिये बस सामिया सामिया ऐसी खुमलारी की को मैं आप ता क्यों नहीं देख भाया इंडिया में है तुझी अमेरिका में क्या मिलता सामिया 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 τंज करें हो फुटूर! जः! फुटुटूर! उख था शक्छूर! हुआ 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 // ह vídeo प्जट, हुग, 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 हुग och // हुग, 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 हुग. // हुग, ह हुग, हुग, हुग, verloren,ímग, हुग ? ansen, ह Poru... अरे सुरिया ये क्या माने बताया बाइक से किनने पर तुझे चोटा गई जरा देखने तुदे और ये क्या चोटा सा जखम है तेरा हाथ से बाइक चलाना बन मैंने जो कह दिया कह दिया बस हलो राम प्यारे हैं मैं कलक्टर रगुराम बात कर रहा हूँ हाँ आप कैसे हैं देखो प्यारे फॉर एन एक जिन चाहिए भाई को कम दे सकते हो कल सबेरे वो कितने बजे मौनिंग बट मौनिंग टैन ठाटी टुवेल एकदम खराब समय है उससे पहले ही दे सको तो बेतर होगा ओके थैंक्यू हाँ क्या है वो तो मुझे भाई से पूछना पड़ेगा हाँ कौन से कलर चाहिए मेटालिक बुलू भाई या देखो मेटालिक बुलू आपके पास मिलेगा मिल जाएगा तो फिर ओके थैंक्यू देखो मैं चेक प्यून की हाथ से भेज दोंगा मगर डूर डिलेवरी करना पड़ेगा हाँ यस क्योंके नायन से पहले भेजा तो भाई कार में कॉलेज जा सकता है ओके प्यारे जी तेंक्यू अभी कार की क्या जरूरत है एई तुम डॉक्टर बनने वाले हो तुम्हारी सेफटी जरूरी है समझ गए अगर तुमको कुछ हो गया तो मैं कैसे जी सकता हूँ है न आप या वहिया कुछ बहने आज के बाद से कॉलेज तुम कार में जाया करोगे बाइट पर नहीं समझ गे समझ गया ना बुर्णाइट है कि आगा कि आगा कि आगा कि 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 है कि कि हाँ है ना बेर्ट वाइजान के लिए मा पिताजी के लिए अब बच्ची मेरी लाइप वो तो बिल्कुल खाले है अपनी हद में रहा हूँ अगर तुम हाथ पार करे तो जा रहें, ओके थेंक्स हमारे दूश्मन आ चुके, अब मुझे जाना पढ़ेगा या अब्सक्राइब अब्सक्राइब मतो मैं नई कार अच्छे है ना, वैसे लग रही है अलो बस करो क्यों भे कुट्टी की तरह दोड़ाना हमको हम दो अभी तक मंदिर से सरी चपल चुराते रहे तू तो हमसे बड़ा निकला कार चोरी करके लाया है लाइक यूर फ्रेंडशिप ज्यादा हो गया बस करो मेरी हवा निकल दीना भाईया ने प्यार से खरिद कर दिय अब तक वही तो कह रहा हूं समझ लेना हाँ समझ गया नई कार आ गई है कुछ पार्टी वार्टी यह क्या अरे यह क्या कर रहा है इससे काम नहीं चलेगा हम सब को एक ग्रेंड पार्टी चाहिए कब और कहां इसका फचला कर लो अभी चलेगे क्या हां मुझे 200 रुपी देदो कुछ काम है इतने से काम नहीं चलेगा दो किस लिए काद तुम नहीं दोगए यार इस पार्टी के लिए 25 किलोमेटर लाया है इन्होंने यह वीक में चौता पार्टी है ना यार पॉप का नहीं मिलाया अबे थो वो आड़नरी पार्टीयों के बारे में बात कर रहा है और उसको इसमें गिन रहा है शूरी या पैंट खरिदने पर भी पार्टी और शट नहीं मालूमें तुमको जहां तक इस पार्टी का सवाल है इसके लिए प्रिया को थेंक्स कहना है तुमें यह रस्टोरेंट उसी का है सारी बहुत बेरा इधर आउओ जी सार और कुछ चाहिए आपको एक पचास हैंडलों देदो आपका गाउ मैं मंबए का रहने वाला हूं सार मैं तुमसे थोड़ी दूर हूं है छोड़ना हाँ और कुछ जाने दे यार जाओ बिल प्लीज क्या उधर प्रिया है कहा है अरे उधर है अपने मादा पिदा कुछ तरह से लिए प्रेदर लड़ी के नाम लो तो बात कुछ और है अपनी हद बेर हो है थीिदि नास्किलम का टिया था क्या नाइ रे क्या तुमने का अरोट आर्ध क्यों क्यों आया हलो बहुंत अर्द किया था है कॉझा ऐ बागें हम न कौह मगर यह मैडम क्यों नहीं खाए हैस्क्रीम उसका भी खाने का मन है पर प्रेस्टिज के बारे में सोच रही है एक शड़ाप हलो हमें हैस्क्रीम खिलाने वाले तुम कौन हो कोई तुम से पूचा था क्या यह मेरे दिल की वादे पूचे बगार ही खिलाना चाहा नहीं समझी यह पारटी आपकी वजेसे है पहले दोस्तों के फोरस पर पारटी उन्हें देनी पड़ी देखिए आपके भाई के दौस्तों ने मेरी बाएक के साथ जो स्लुक किया। उसकी वज़ेसे मेरे भाई को मुझे एक नहीं कार देदा नी चाहिए जैसा मैंने सोचा आप सब बेकर दिया मैडम काल मैं नहीं इन्होंने इन्होंने कि हालो मैडम ये कार मेरी है अभी मैंने जो अंदर पार्टी दी थी इसी कार के खुश्ची में थी अब कहिए और कॉंबिनेशन कैसा लगा आपको आप कहिए कहिए सोड़ी कार किस्ता है क्या है यह नहीं देखते लोग डायरेक्ट उसमें बढ़ जाते हैं अरे यह क्या है क्योंकि आप ब्रेक निकल दिया के अब यह देख पैसे पापाइसे हलो आपके बिल के पैसे भी है उसमें बचे पैसों से डिजल पर लेना आगर कम पढ़े तो करक्टर तो बहुत अच्छा लगा रहे मुझे मैंने समझा हम लोगों ने उसे पार्टी देना चाहा लेकिन उल्टा वह में पार्टी दे गई इसलिए लाइक है चल गाड़ी में बैट यह क्या सूरिया प्राइस देखे बगर वाच पैक करवा रहे हो मां यह भाई के अधर देखो क्लेक्टर पाजा है ना अभे वा क्या देखा है तुने इससे पहले मारतो ब्लेड नहीं निकला केकर पैसे नहीं दिया साला आपकी बार ब्लेड डाने तक मारेंगे पैसा ही पैसा साथ में जाली क्यूब है मगर हम कैसे मारेंगे अभे तुम हिंदी फिल्में देखता क्या ही रोईन को पकड़ो रिव आपने आप आज जाता है उसी तरह इस सअरीक काम पकड़ेंगे तो ही रोँ आ जाएगा में आप शुरू चला है यूँ हाँ चुड़ो है यह क्या कर रहे हो तुम लों क्यों चेड़ रहे है उसे की रहे के लिए तो उसकी बेहन पीच में आगई इसको चोड़ेंगे तुमको बखेंगे अरे यह को ने ले पीच में आगया उसको मार दिया उसे मारो ने मारो ने बाद जिए बाद बाद लुट्टूज़ जुटूज जड़ादूज जड़ादूजू पाँ, एिर्ज जाओ, तई मैं बुट बङ्ए! आओ दो आओ असंद दुट! इंक रिपने हैं! छाँ! कर दिए! कर दो! कर दो कर दो और दो! पर दो! ती! हुपा! घुफ! हाँ!!! हाँ! इसलिए कि ये मेरे बेके न इतना किया और ये ऐसे ही चले जा रहे है कि ये बेके ये बेके बेके आ रहे है प्रेज़ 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 अप्रेज़ एंप जहां प्रेज़ एंप खुलिए जरा जली दर्माजा खोलिए क्या है क्या बात है सुरिया भाया पिता जी बातरूम में गिर पड़ है उन्हें क्या हो गया पता नहीं आप चल कर देखे न कुछ वा तो नहीं पहले चलिए तो सही हुआ है आपको बड़े का सर्प्राइज देने के लिए ऐसा करना पड़ा देखा बड़ा रखू तुम्हारा चोटा वही तुम्हारी बड़े बड़े कितना ग्राड अरे दिया है चलिए भाया पहले केक काटी चलो बेटा चलकर केक काटे जली काटी ना भाया सुबास ते कि केक काटना है इस ड्रेस को भाया आप इस घर में कलेक्टर नहीं मेरे भाई है बस आपको केक काटना है चलिए देर मत किजिए अरे सुझो तोसे लो ये भाले किदा जी आप पहले मा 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 आपने भाले आप भड़ी है भाया मा ये ये मा ये पाप को कि लाओ आप आप अब आप अब अब यह वाच की क्या जो रहा है कैसी बहुत संद आई जरा कान को लगा कर पूसुनिए है तुम लोग भीश करो ना भजया को क्या सोज रहे हो दो ना तुम वह क्या कर रहे हो सामने आओ ना इदर यह सर को क्या हो गया कुछ ने तुम्हारे लिए वाच करिदने मार्केट को गएते वहां पर कुछ गुंड़े एक लड़की को चेड़ रहते और यह महाशे बीच में जा पड़ा उसी का चोट दिख रहा है इसके सिर पे यह क्या है किसने तुम्हें मारा है उस जगडा में ज कि यह यह कर रहे हो आप से कुछ बात करनी है मुझे क्या बात करना है कार को चलने के लिए कि यह राजते में बात करेंगे हम हाँ अब बताओ सुरिया कल बड़े पार्टी में अन्जान लड़की के लिए क्यों लड़ते हो कहा था वो अन्जान लड़की नहीं है उसका नाम है प्रिया उसे आप भी जानते हैं यह कॉलेज फंक्शन में जब आप जज़ बनकर आये थे तो अपने हाथों से इस लड़की को प्राइस दिया था उस लड़की को प्यार करना या नहीं यह आभी को डिसाइड करना है उस लड़की से मैं कितना प्यार करता हूँ मैं आपसे डारेक्ट कहें नहीं सकता हूँ इसी लिए इस कैसेट में रिकॉर्ड कर दिया है मैंने कहीं सुन ली जगा रास्ते में प्लीज भाईया प्लीज ओके आई ट्रस्ट क्यों भाईया हम दोनों को मिलाने के जिम्मेदारी अब आप ही किये ओके थैंक्स ट्राइवर प्लीज जरा गाड़ी तो रोकना ट्राइवर ओके बाई कि अ कर दो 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 क्लेक्टर जी आप हलाव आप यहाँ आप से ही मिलने के लिए मुझसे क्यों आप से कुछ बात करनी है मेरा एक भाई है उसका नाम है सुरिया वो मेडिक हो है अपने कॉलेज की तरफ से आप से मुखाबला किया था जी मालूम है उसे की बारे में बात करना चाह रहा हूं मैं आप गलत तो नहीं समझेंगे यह सुनकर मुझे शाम पांच बजे फुन करना और अपनी उपिनिन बताना ओके हाई भाईया क्या बात है शाम पांच बजे मिलने के लिए का बैटो बता दूंगा मेरे लिए हाँ तुम्हारे लिए हलो कलेक्टर सर मैं प्रिया बत कर रहे हूं जब अपने सुर्य के बारे में बताया माई ने बहुत टेंस फिल किया था मुझे क्या कहना है समझ भी नहीं है जब मैंने पहली बार सुर्या को देखा था मुझे बहुत पसंद आया है खभी उससे बात करने का चांसी नहीं मिला जब मेरे मन की बार सुर्या के तरब से अपने कहें तो दिल ही दिल में मैं बहुत कुश हो गई जिस तरह से वो मेरी मन में है, मैं भी उसके मन में हूँ, ये मेरा सहुबा की है, ये बात जानकर मैं ज्यादा दिन यहां नहीं रह सकते, जल्दी आपके गर में बहु बन कर आना चाहते हूँ, उस दिन शॉपिंग कम्पलेक्स में चार गुंड़े ने मुझे छेड़ा, तब आपके बाद से मालो हुआ, वो मुझे प्यार करता है, इसलिए वो मुझे बचा है, जो मेरे मन में है, वो आपसे मैं ने बदा दिया, मगर सूरिया से आई लेव यू, कैसे कहूं ये बात, समझ भी नहीं आ रही है, आई लव यू प्रिया, हाँ, कलेक्टर सर, आप ऐसी बात है, सर, सूरिया से लो करते हूँ, आपसे नहीं, मैं सूरिया बात कर रहा हूँ, सूरिया मैं सूरिया मैं सूरिया कौन के वो जब पूछा, विशा जब है वो परिक्त, मुझ से मुल्मे आई है, थेरा रूप देखा मैं बड़ी मुष्किल से, तेरे आस आया मैं अपने दे से, ये प्यार, प्यार, प्यारा जारा, ये घाब, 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 जैस प्यारा मैं सूरिया मैं सूरिया मैं सुर्ण मैं सुर्ण मैं प्यार मैं नहीं मैं मैं दर खुल आप देख लिए तो पे पास आ जाए अगर कुछ भी में लिखे लूँ उसीर बन जारा जर प्रेंच से तुझे देखो उबढ़ता ही जारा फूल जब खिलता है मादू मती आती दिल जब खिलता है उसमें मन रहाती है मन में तुझे लेती हूँ दिल जब देती और तेरा दिल लेती ये प्यारा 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 जब खिलता है ये खाव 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 जैसा प्यारा ये प्यानि तुझे आत्रा प्यारा प्यारा इतना कुछ शूरत है तेरा ये बदन और तेरी ये आंके देखर वो दूखे जलन सांस में भी तुखे कर दीने भी तुखे मेरी जिन्दगी भी तुखे ये प्यारा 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 नजारा है ये खाब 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 जैसा प्यारा इते इसन मोरे जिन्दगी, अगली है ये बात अच्छी ये प्यार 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 जारा, जै ये खाब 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 जैसा प्यारा ये प्यार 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 जारा, जै ये खाब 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 जैसा प्यारा बैटो सुरिया, सारे दुनिया मा, कहीं से भी मुझे प्यार नहीं मिल रहा है, कोई मेरा नहीं ये आप क्या कह रहे हैं भईया, मैं देख रहा हूँ पिता जी भी, अपनी मा की तरह, मुझे से अलग हो गए है, हाँ मा, मुझे से बात करती है तो, एक बेटा समझ करतो, बिल्कुल बात नहीं करती बलके, एक कलक्टर की तर्ट, मुझे इज़त देती है, मैं बेटा पहले, कलक्टर बात में हो न, ऐसा मुझे कभी नहीं लगा, शायद आप जोग कर रहे हैं, आप, वो जोग से, बर्डे केक, जब मैं उसे खिलाने पहुंचा तो वो नहीं खाई, लेकिन तुम्हारे हाथ से खाया उसने, लाड ले बेटे हो, अरे ये क्या घलत प्यामी है, मा को केक पसंद नहीं है, अगर उसे जबरदस्ती मैं नहीं खिलाता तो नहीं खाती वो, आप देखते रहे और मैंने थोड़ी ज़्याद दिकी मा से, इसमें प्यार कम और ज्यादा की क्या बात है, एई, सुर्या, बेकर मैं आप कंच्यूज हो रहे हैं, नहीं रहे, नहीं, मैं कंच्यूज नहीं हूँ, सब समझ में आ गया, कोई अपना नहीं, बाप, बाप, छोटे कोई चाहते हैं, आप ज्यादा मत सोची, मैं अभी आया, आए ना दो, मैं तुम्हें तो डिस्ट अप नहीं कर सक रहा हूँ, बलके अपने आपको डिस्ट अप कर ले रहा हूँ, मैं तुम्हें जो कुछ भी बताना चाह रहा हूँ, भले ही वो तुम्हारे समझ में ना आये, लेकिन अट लिस्ट बैट कर सुन तो सकते हो ना, आज वो लड़की मुझसे ज्यादा इंपॉर्टन्ट हो गई है ना तुम्हारे लिए, मैं एक कलेक्टर का स्टैटस छोड़ कर, एक मामली मीडियेटर की तरह, तुम्हारी बात लेकर उस लड़की के पास गया था, अब तो मुझे अपनी चिपपल से, खुद ही को मार लेना चाहिए, हमारे माबाब भी बहुत अजीब है, दोनों बेटों को दो आँख कहते हैं, मगर एक आँख में तो मक्षन लगाते हैं, और दुसरी आँख में चुनना, छोटे पौदे को पानी देते हैं, पेड़ बनने पर काड़ देते हैं, मगर तूफान से भी हिलने वाला नहीं है ये रगू, प्रिया मा, जो तुमने गोल्ड चेन मांगी थी, वो आ गई है, येस बेबी, तुम्हारी इस चेन के लिए गली-गली, हर-हर दुकान पर जाकर आडर देकर तयार करवा दिया है भाई ने, कैसी है मा, कैसी है बेबी, प्रिया बड़ी हो गई है इस लिए शर्मा रही है आरे ऐसा नहीं है बया आज़ा है, भाई का पेर बेहन पकड़ सकती है लेकिन बेहन का पेर बाई नहीं पकड़ सकता ऐसा सोच रही है वो, आज कल तुम आकल मंद हो गए हो, आज थैंक्स, इस अधर क्या कर रहे हो बहन के साथ कोई नहीं गया भाया, हम सब लोगों को मना करके कार लेकर गई है वेवी, ऐसा किया उसने, वो कार में आके ले गई और सब देखते रहे, जाओ, निकला यहां से, साथ रहो, प्राइब देखते रहे हो, हुआ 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 है कि देखो यह सकाइल थाटर के टिकिट है अभी शो शुरू है में कुछ दर बाखिये बस एक निए है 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 हलो बहिया मैं सुरिया बात कर रहा हूं हां का ओ सुरिया इधर पिक्चर देखने के लिए स्काइलाइन थाटर में आ गये थे हम दोनों पिक्चर देखने के बाद मुझे आने में देर हो जाएगी मा परशन होगी मा को मैनेज कर लो ना भाया अच्छा ओके तुम्हें काम करो उस थेटर का ओनर परकाश जैस वाल है उससे मिलकर मेरा नाम कहो और बाक्स के पूरे टिकिट तुम खुद ले लो तुम प्रिया अक प्रिया अगर ये बात तुम्हारे भाई को पता चल गई तो बहुत प्राब्लम हो जाएगा ओके आपके बाई टेक कियर अलो क्या मैं शिवा से बात कर रहा हूं आँ शिवा ही बात कर रहा हूं तुम को नो तुम्हारी बेहन प्रिया एक लड़के के साथ प्क्चर देखने केACT ये माळूँ है है मैरे सामने आकर का हो रहे ये शेट आकर कहने की बात यह शिवा तुम्हे इस्टेट वहां जाकर देखने किये हैं मिरे बेहन के बारे में मुझे मालु मुरे है झाल, झाल, झाल. झाल, झाल, झाल. झाल, झाल, झाल. झाल, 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 झाल. झाल, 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 झाल. क्लिशो, बैसम, माई. कौन है आप? माई, मैं प्रिया. बैसम, मैं प्रीया बात करें. प्रिया, क्या बात है? खुछकंडना ने सुर्यापर हमला किया है. उसको हास्पिल ले ज mocछना है. आप जिल्ली आएएएँ. जिल्ली भायां, जिल्ली. हाँ हाँ मैं आ रहा हूँ पिदा जी टेंचन मत लीजे आप प्रिया थोड़ा बाहराना प्लीज तुम घर को जाओ मां सुरिया को हम देख लेते हैं मां मगर यह जो आया है न यह हमारे पिता जी है ऐसे समय में तुम्हारा यहां रहा है ठीक नहीं तुम घर चले जाओ जाओ प्लीज रगु यह कैसे हो गया हाँ शायद आपको पता है शिवा पता है रोडी अभी आपने यहां पर जो लड़की देखी वो है उसकी बहन शायद हमारे सोरिया के साथ उसका प्रेम का चक्कर है उसके भाई के साथ ही उन्हें से पीटा ऐसे वात से तो मार देते हैं कि हमें पर हाथ उटाता, ACP के बेटे पर हाथ उटाता, कुट्चे को मारे जैसे मारा है मेरे बेटे कुट्या समझागा है अपने आपको बोड़ा कंट्रोल में राइए शिवा जिस तरह तुम अपनी बहन को प्यार करते हैं उसी तरह हम भी अपने भाई को बहुत चाहते हैं इसक और अच्छी फैमिली ऐसा रिष्टा क्या में खुद कभी ला सकता था क्या सर इसी लिए शादी के बाद तही करने में खुद आपके पास आने वाला था यह मैं आपको मेरे बेहन की खसंग काकर कह रहा हूं सर मेरे गर को आने वाले मेरे जीजा को मैं भला क्यूं मरवाऊंगा ओके छोड़ दो पिता जी ने घुस्ते में कुछ कह दिया उसके लिए मैं माफी चाहता हूं शिवा एक अच्छा दिन देखकर हमारे घर को आई आना वहाँ पर शादी की बात कर लें हाँ क्या बाते इतना परिशान क्यों लग रहे हूं आप समझे नहीं आता में नक्षी मेरे इतने सारों की सर्विस में जोभू मैने आज तक नहीं देखा वो मैं अब देख राओं वो भी मेरे अपने घर में आश्चरिया मैं एक सिंसेर पोली सफेर होनी के वाज़े से क्या मेरे दुश्मनों ने सुरिया को मारा होगा या रगो एक सिंसेर कलेक्टर होने के नाते उसके दुश्मनों ने सुरिया पर हमला किया होगा कुछ समझ में नहीं आता कि आज क्या डेट है उसके बारे में कुछ जानते भी हो तुम ओ अरे आज तो मापिता जी का वेडिंग डे है क्या करेंगे सेलेबेट करेंगे भाईया कैसे हर साल की तरह हम सब बाहर चलेंगे कहां कुड़ी कनल गोड पॉरा निकलेंगे ओके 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 वन मिनेट हम आगे आओ बीबी सुरिया प्रिया अपने भाई के साथ आई है बैट क्या वेडिंग डे के बारे में बता दिया मैंने नहीं भाईया माने खुद कहा वह याद रख कर शायद आया होगा अरे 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 तेरे बारे मैं मैं सब जानता हूं जूट मत कहना जाइए बूज आई को काये कर शादी का महरत भी निकाल लेते हैं मैं तरह सुनते हैं आई लो आई अधर बैटी अब है अगर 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 को यह ले लिया च्रिया अपने भाई को लेकर आपको शादी के बुर्या का देने के लिए के अपीन है कौण से इस्तिमाल करना सब पताई से अपनुए कि के अपको नहीं अभरी सालगी रहे अ अच्छा यासा है नियुकों। ओ सब प्लानिंग से हो रहा है ठीक है तुम निजि जा करनकु काफी बिला मैं भी इसना नवान करके आता हूं अपाइब नमस्ते करेंचर साब वेलकम शीबा बेट बेट वे नमस्ते साब ये चीपी साब नमस्ते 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 बहुत बहुत मुबारको सर्थ थैंक ये तैंक ये आशीग्र में कलियान प्राफतरस्थ सर आज में बहुत खुश हो सर एक रोडी से आपने जोड़ा है संबन अरे बया ऐसी समय में ऐसी बात नहीं करते हैं उसमें एक आदमी गलत काम किया तो पूरी फैमिली को सजा देते हैं क्या आइसा सोचने वाला आदमी मैं नहीं है हमारे बेटे सूरिया को प्रिया बहुत पसंदे प्रिया अगर हमारे घर की बहु बन जाए तो हमें बहुत आनन्द होगा मागर कुछ नहीं बड़े भाई से पहले अगर छोड़े की शादी हो जाती है तो गलत बत होगे ना इसलिए पिता जी अब ही मुझे शादी की क्या सूरिया और प्रिया दोनों बहुत प्यार करते हैं उन दोनों की शादी करने में क्या घलत है क्या बत कर रहा है उसकी शादी उतना ही हमारे लिए अच्छा होगा शादी करना तुम मन में है उपर से यह नाटक क्यों पिदा जी क्या कहते हैं आप कुछ निक तुम जो कह रहे हो उजी ठीक है चलो देखते हैं आओ कोई बाच ने शिवा इस साल सूरिय की पड़े खत्म हने वाली है पड़वी के बाद ही शादी करेंगे लेकिन अभी इंगेजमेंट कर लेते हैं यही बत रगु भी कहता है अच्छ शिवा अब तम कड़े कर लेगे तुम तयारी करें जी से आप देखलें न सैर इंगेजमें मुझे तो भूप लग रहे हैं यह बहुत आपने भाई को बोलाओ कि आम तो से लोग बच्चे के बीच से दूसरे बच्चे तक कुछ अंतर देने की बात करते हैं लेकिन शायद हम बहुत ज्यादा दे चुके हैं कि शादी की सालगेरा के मौके पर खुशिया मनाने के लिए हम यहां पर आए तुम इस तरह खामुश की हो हैं एई अज़ो ना अड़े ठाड़े अगर में तो चुपचाप रहता ही है यह रगू कम से कम यहां आके तो हसना खेलना चाहिए हमारा यह रगू है ना दिन बदिन सी यसी होता जा रहा है अगर उसे कुछ पुझा जाए तो जवाब में आ उई कहता है भाईया हम यहां पर एंजय करने के लिए आए अगर आप इस तरह से खामुश रहेंगे तो माँ पिताजी का मूट भी एक दम खराब हो जाएगा देखिए वो कितना एंजय कर रहे हैं ओ यह सिगरेट पीने के लिए मैं यहां पर आ गया था यहां से वीव देखो अच्छा बहल जाएगा इस एटमास्फिर को देखकर मुझे बहुत खुशी हो रही और प्रिया की याद भी सताने लगी है शादी के बाद मैं और वो यहां दस दिन के लिए हनीमून जरूर मनाईगे तो मैं हमेशा खुश रहना चाहिए लाइफ भर हैपी रहो यही मैं चाहता हुआर रहुआ लेता हूआर बlar को लिएल कर लत मैं कि लिए ken्डे में जिए घएगर भी होजआब को लिए लेएग रहा हुआर हुआर बहा हुआर बही City हो entrienne system लिए NOR होब्सें लिएर भी है पहले हूआरर ठीएर रहुआर क्या इस तरह रुलाने के लिए, इसने मेरी कोक से जनम गिया था? सुरिय भाइक से गिरा और उसे चोट आए, तो रगु ने उसे कार दिला दी, एक दिन में उसके कार का बंदो बस्त कर दिया, कितना हस्ता खेलता था, हमारा बेटा सुरिया, कितने खुशते हैं, उसकी बातों में उसमें खुक है, मगर भगवान की इच्छा भी आजीब है, हमारी आखों के सामने ही दे, हाँ, पिता जी, देख रखों कल तुम्हारे साथ, कमिशनर आफिस में एक इनकोईरी होने वाली है, तुमने कोड़े के नल में क्या देखा, वहाँ क्या हुआ था, उन्हें साथ सब बता देना, सूर्या मुझे एक अच्छा सशेर यादा गया, कौन सा शेर, अगर कोई जिन्दगी में मरना चाहता है, तो उसे एक बार जरूर प्रेम कर लेना चाहिए, कैसे है यह, प्रिया, इस शेर को मैं थोड़ा सा चेंज कर दू, का हो, अगर जीनने के लिए कोई राजी हो, तो उसे प्रेम को अपना लेना चाहिए, यह, फेंटासिक, यह सब बातें तो शेर में कहने के लिए बहुत अच्छे लगती है, जहां तक हमारी बात है, हमें खुशी से एक स जी लेना चाहिए, चाहे दुनिया के कोई भी कोने में क्यों नहों, मेरी पूरे जिन्देगी तुम्हरे साथ ही बिताना है, बस यही मेरी खायश है, मैरी लखी, नहीं? हुआ झाल मुझे गलत मत समझे सर, मैं अपना जूटी कर रहा हूँ वहाँ पर क्या हुआ था, आपने क्या देखा था, वो सब हम से कहिए सर यह तुम्हारी ग्योटी है, नो प्रावलम, क्या हुआ था वहाँ, एक्जैक्टली अब मैं बता रहा हूँ हमारे सूरिया की कॉलेज में किसी से दुश्मनी थी क्या? नहीं तो एलक्षन के समय किसी से जगडा हो गया था क्या? नहीं अंकल, वो कभी भी किसी से जगडा नहीं करता था, वो ऐसा था ही नहीं अंकल, सिर्फ यही नहीं, दुनिया में उससे किसी की भी दुश्मनी नहीं थी अंकल, मगर… कहो वेटा, तुम जो कुछ कहना चाहते हो, बिना डरे कहो, किसी के अपने बेहन को देखने पर, दस गुंडों को बुलवा कर पिटवाया था वो शिवा, अगर ऐसी बात ही तो सुरिय कलब को, वो कैसे एकसेप्ट कर सकता है? वो सामने, कुछ नहीं कर सका, चुप चाब एकसेप्ट कर लिया, हो सकता है, बाद में उसने अंकल, हुशनी, ने ऐह, है… है इश्या… लिए, हुशनी, हुशनी… हुष्टेनी, हुष्टेनी, चालाम, हुष्टेनी आई है, आई है, चालाम करें हुष्टेनी, हुष्टेनी, सालाम, हुष्टेनी आई है, आई है, सालाम करेंगे गर तु नहीं करें सालाम, वो नहीं मिलने वाली ये बात तु याद रख ले, ये बात तु याद रख ले हुष्टेनी, हुष्टेनी, सालाम, हुष्टेनी आई है आई है साला करेंगे इसलिए पाड़ा इयोडीओ तेरी जवादी रिल मुझको देदे इयोडीओ साही तो यार मेरे पीछे पढ़ती है ये जानी तू कह से आगा ये व्ला करती है क्यानी जिका दू मेरी जवादी, पता लो मैं कर खवादी, अजर दे जामी, जिका दे तब को जल्मा अल्ला के नाम पे देरे बर्दा, उसे होता है अच्छा, खुशिया मिल तीरे तब कर, मला होता है तब कर है तब कर दो का जो हुआ विपर ने दी सोभगो तुमोहा चो मेरा नम तुम दाओ आखो मेरे पिढ़ालों मेरे और सपरों मेरे तरालों मेरय दिल से दिल जब दू मिलता है तो उससे होता है ये तो चिंगारी बाड़ती है अब उचिक को दे दे उसको रोडार दे उसको वो बसड दे ऐसे कैसे दे मसे दिलानों क्या ऐसे वेजी लगई नई ले इतनी आसानी से नहीं मिलने बाले ओर मेरा तुम छोड़ो खाया तुर। उससे ने उससे नाम उससे ने आई है आई है जालाम करेंगे गंदू नहीं गड़े साना वो नहीं मिलने बाली ये बात तुम याद रख ले ये बात तुम याद रख ले उससे ने उससे नाम उससरी ने आई है आई है जालाम करेंगे प्रिया, अच्छा डैंस किया मा, मैं बहुत कुश हूँ भाया, सारी दुनिया शायद नहीं जानती कि आपके बड़े कब है लेकिन आपके पहन होने के नाते क्या ये बात मैं भी नहीं जानती कि आपके बड़े कब है ये सुब आप क्यों कर रहा है सिर्फ मेरी कुशी के लिए है ना ये सुब मुझे पता है भाया यह सब मेरे खुशी के लिए आपने किया ना आपके कुशे भी मैंने चाही, इसलिए मैंने डैंस किया आप कुश है ना, वैसे भी मेरे सूर्या वहाँ पर मौझूद था आज के बाद, आईसे नाटक करने की कोई जरुरत नहीं मैं अपने सूर्य को नहीं बूल सकते नहीं बूल सकते भया है क्या मा तुम दोनों बाई बहन मिलकर मेरे बेटे को मारकर आप खुशिया मना रहे हो गाने बजाने के साथ क्या कहा था सूर्य के मगएर में जिन्दा नहीं रहे सकती इस बात पर हमें यकिन दिला कर उसे मारतिया ना बस बहुत हो गया आप पोलिस है न यहीं सूचेंगे सुनिस पहले आप डौट करें तक आपको नीद आई नहीं सकती आप सोही नहीं सकती आपको यही आदत पड़ गई है जो कहना है मुझे कही बस मगर एक बात भी मेरे बाई को नहीं कहना जब मैं तीन साल की थी, मेरी माँ और मेरे पिताजी, कार एक्सिर्ट में मर गये तब से, मेरी माँ जैसे, मेरे पिताजी जैसे, मेरे बाहे ने बच्पन से पाला पोसा, सुनिये, वो ही मेरे लिए सब कुछ है, सुरिया से मैंने प्यार किया ये जानकर, एक्सप्ट किया है उ मैंने इसलिए आपके नजरों में हम तोशी बन गए क्या सूरिया आपका बेटा है ये मैं मानती हूं आप दुक्य है ये भी मानती हूं मगर जिब तक मैं जिन्ना हूं तब तक सूरिया के गम में मर मर कर जे होंगी पिताजी खाना खाली आप हाँ मुझे बहुत भूग लगी है मा खाना लगा दो मा क्या हो आपको खाना लगा दो ना तुम्हें गोबी सब्जे बहुत पसंद है ना इसलिए मैंने तुम्हारे लिए एक खास बनाया है आज आज पेट भर खालो सुरिया खाओ ना खाओ बेटा इतने दिनों तुम कहा थे तुम्हें अपनी मा का जरा भी ख्याल नी आया खाओ सुरिया खाओ ना खाओ सुरिया खाओ मिनाक्षी मिनाक्षी यह क्या हो गया तुम्हें नीन की गोली खाका क्या आजी वजी बातें कर रही है क्या सुरिया खाओ सुरिया मिनाक्षी जा कर आराम कर लो है इधर आओ माजी को अंदर लिजाओ रखू खानी के वाज़े ऐसा क्यों कर रहे है बहुक नहीं है पिता जी बेशारी तुम्हारी मा सुरिया को भूला नहीं सक रही है अुसू की वाज़ो मेरी हालत भी अंहीं मारा नहीं कि कि मैंने तुम्हें मार दिया कि मैं तो एक अपरादी बन गया क्यों कि अपने मा और पिता जी का प्रेम मुझे मिलना करकर मैंने ये किया कि यह अंटेस्टाइड तुम मर चुके हो ना मर कर भी मुझे चैन सा जीने क्यों ने देरा आए हाँ उन लोगों के दिल में कि तुम हो और यह हमेशा के लिए मिटाना चाहता हूं मैं कि अपसे उन लोगा मैं ही मिटा हूं ऐसा ही होना है देख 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 असना नहीं है तुम मुझे धोका नहीं दे सकते हो मैं कोई मेंटल आदमी नहीं हम दोनों में एक ही हुन है न इसलिए यह सब छोड़कर मुझे अनाद बनने के लिए कह रहे हो तुम I am sorry मुझसे नहीं होगा में खेक है यह है कि वोटों कहां गया कि sommes कोई है यहां का फोटों कहां गया कि 19 मुझे नहीं मालूम्ण तुमें पता है नहीं मुझे नहीं पता और तु tätä में भी बाहर से आ रहा हो न हो रहा है या पर क्या हो ओवा मैं कुछ नीं जानता तुम चाह क्या भिढ़ित यहां का फोटो कहा गया कौंसा फोटो यहां पर सुरिया का फोटो था ना ओ ओ क्या कह रहे हो तुम्हारे भाईया ने निकाला मा उसने सुरिया का फोटो क्यों निकाले कहो वो क्यूं निकाला, कहा लेकर गया, वो तो मुझको पता नाईमा, मगर सुरिया का फोटो उसी निकाला, यह मुझे मालू में वो कहा है और उम्मे एक्सक्योज में हे बेबी कि मैंने तुम्हें बताए कहकर उससे मत कहना वरना माद डालेगा यहां रहा तो यह माद डालेगी सिर्फ एक ही तरफ नईमा हर तरफ तुम्हें सुर्या नजर आना है इसलिए मैंने ऐसा किया सिर्फ शड़िएएट को लिएएड़ टुम्हें उस एक्षशार नईमा प्रफ जडिएगा वोड़िएवी तुम्हें सुछार अवशे़ा यह, कि तुम्हें है इसलिएए़गे रफ पुपियी पुपियी तुम बूलाया मैं भी जह के तुम मुझी तुम का सुपिया पुपियी पुपियी तुम बूलाया मैं मिल दूशे तुम का सुपिया मैं भी जह के से तुम बूल सकती है तुम तो मेरी दरी है मां असे भी दूशे में करी ही सकती अगर में दूशे तुम बूल सकती है पुप्री उप्री उपुरा है दोई के गिल तोची तोगा कवी तोची तोगा कवी तोची तोगा दिक तो ही दे परे ले जनमों से तोची ती तूची आऊ मर्दों मैं तो क्या नवा अगला जदन ने आने रख मेर जान दे गुदी मेर रहूं दे गुदी मेर कैसे पूसर की तुछ हूँ वो प्री ए वो प्री ए वो प्री ए ये जो में आया और ना करके में तुछ दो काने रहूं मैं खुदी ए जैसे पूसर की तुछ प्री वो प्री ए जो में दो काने रहूं जिदर देरी आए, सदादी है के आँ मुझे देर दो जिदर देरी जी रहे दो जिस जाशने मेरी जाशन दूही है, मेरा जिदर दूही, मेरा जिदर दाशन तुझे से रहे दो प्री, ओ प्री, ओ पुरा, है में देर दो जिदर दो जिदर का क्यों दिया प्री, ओ प्री, ओ पुरा, है में देर दो जिदर का क्यों दिया प्री, ओ प्री, के लोगे आया, हो ना करके में दो जिदर दो का नहीं दिया प्री, ओ प्री, ओ प्री, ओ पुरा, है में दो जिदर का क्यों दो क्यों, में दो, दो, जो, भ चा क्यों दो कर दो जब मौनमाए कर अद्यू नहां जुटरंगा नहां। शीरता ohh कर दो अकर नहां denn जो, मुझे रहा है, भी फाल रिख भी ले अर्रे अंब मेरश तो, मा अरे नुको! अच्छा वह सरा आप आगए यह माई लेकर का जा रही हो सर इसका भाई शीवा इसकी शादी करने के लिए लड़की वालों से बात कर रहा था यह देखकर यह अपने कबड़े बान कर सुर्या का घर जा रहे हो कहकर चली जा रही थी क्यों मा तुम्हीं ने एक समय में अपने भाई को अपने माबाब भी कहकर बताया था ना अब वही कि मैं दुसरे घर भूजरा है अपने घर जा रही हो कहा है न तुमने मुझे बहुत अच्छा लगा है यह सुर्या से तुम कितनी प्यार करती हो इससे मुझे मौलम पढ़ ग है सुना है आपके लड़की पड़ी लिखिये इसलिए हमार लड़के ने उसको पसंद गया और शादी करना चाहता है देखिए यह सब जानकर आप यहां तक आए यह बड़ी गौरों की बात है मानता हूं मगर आप यह नहीं जानते कि मेरे बहन ने एक लड़के से प्यार क मैं तो बारत लेकर जाते हैं देखिए अब मैं कुछ और कहना नहीं चाहता है मैं एक रोड़ी हूं अपनी बेहन को बहुत चाहता हूं वो सुर्या से बहुत प्यार करती थी मगर अब वो इस दुनिया में नहीं रहा उसकी खुशी में मेरी खुशी है उसकी शादी की बात सर आप यह क्या है मार यह लगेज कहां जा रही हो मुझे माफ कर दो भाईया मैं कुछ और सोच कर आया था मगर तुम तो बहुत महान निकले है नाजने लोग तुम के रोड़ी क्यों कहते हैं है है एपी बर्डे मामा थैंक यू भाईया हूं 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 हैंकि दोस्ष अरे ये क्या हूं है भाई इधार अच बड़े नहीं पहले बड़े को मैं टेंपूल जॉद जाया करता था फिर मिलने के लिए सुर्या के घर माज ना ही मा टेम्पूल गया और ना ही मिलने के लिए सुर्या खर पर है अब मैं क्या करो ऐसी समय में रोते नहीं रहे जाओ रहे अकेला छोड़ो दो मुझे जाओ इस बार मैं बड़ नहीं मनाना चाहता इस बार ही नहीं हमेशा के लिए मैंने बिसाइट कर लिया है सुरिया के वस्ति तुम्हें मनाना पड़ेगा क्यों उन्दिनों में मोसमी चट जी रे ब्लाक और वाइट रे मिडिल में जीनत मान रे इस में कलर रे मगर अब तो प्रियांका चो प्राहारा डिजिटल फिल्म का जमाना रे प्रियांका को चाता अब ये नया जमाना रे क्या रे? क्या रे? सही कहा? कहा रे? आगे रे? इधर से क्या रे? आइड़ा एक पोड़ा गोरें आमारे लीए आदरे ये वो दिश्टा दिखीरें इसके पास आप तुष्टेरें आज दो लागिया दे योगा प्जाते है आइड़ा एक तो कर रख दोरें आमारे लीए आधेड़ाई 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 अबिती पेटी हट इसके पास वोगी आदोंजे पिसले इंका पांचे रखी मुस्से जुना पाईंगा नाच जाओ रे एक नमसा ये मैं भेरे नाच जाओ रे एक नमसा ये मैं भेरे नवी ये रात देजा नहीं है आइसे आप आइसे लोका कप पंदले पाचे गई आया क्या मैं लाट कुना रखी नवी तर *** लुषे मुल्सा हूँद भूहतु ऐसे पराती स्थthen्यां कि वॉषे ऐत लत्यत आके दुख माद करे भूहतु वी दुख माद ह आताев पकर आजेंगे, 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 खुदेंगे कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू-कुरू इड़े की दिड़ा हैं को लादोरी में हमाने की लादोरी में हमाने की लादोरी कि अधिया शिवा मैंने तुम से मिलना चाहा और तुम इस मंदिर के पास मिले यह बहुत अच्छा हुआ कहिए सैर क्या बात है कल मैं रिटायर हो रहा हूं क्या कहा रिटायर हो रहे है own मगर सुर्या का केस च्छिवा फिव्याइन के नीचे बैठ कर मैं आराम कर रहा हूं सोच आई कि我 जिन जिन पर डॉट है उनको पकड़ करा बहुत मारा तुटा। मगर खुलू नहीं मिला। ऐसा कहते हुए। आपको शर्म नहीं आ रही है। है ! क्या कह रहे हो। क्या तुम्हें पता है कि तुम किस से बात कर रहे हो। हाँ पता है यह Teep है। मगर क्या फाइदा। जिस दिन मेरे बेहन के सूरिया का मर्डर हुआ था, अगर मैं उसी दिन उसकी कातिल को मार मार कर खातों कर देता तो अच्छा होता। बाप कमिशनर, बड़ा भाई करक्टर, ये सोच कर में खामोश रहा। आज मैं इतना मजबूर हो गया हूँ कि मेरे बेहन की मांग में सिंदूर भी नहीं बर सकता है शिवा, जैने दीजिये सर, अब मुझे पता चला, आप और आपका फोलिश दिपार्टमेंट कुछ भी कर नहीं सकता। ये कहे जा रहा है और आप इसे सुनते जा रहे हूं। बाहर तंगा चुकाता, यहां रेस्ट करने के लिए आया, तो भाशन देकर मुझे सोने नहीं दे रहे हो। अगर ये वारे तो जाकर बाहर गिरेगा साला। सर, कैसे सर, खाना खालिया। खालिया। अगर नहीं काया तो पैसे देने के लिए सोचाता। एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, है मैं दूसरे सेल में डाला हूँ। आँ स्पक्टर साब, मेरा भी वही रिक्वेस्ट है। तुम तिनों को बेल हो गई है, वाहर निकलो। बाई। चला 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 आई। बंद कर लो जी, बंद कर लो। आमारे लिए भी बड़े लोग आईए। कौन है वो बतावगे। क्या, मजा कर रहो हो समझे क्या। मेरा स्टाइल एकदम सपरेट है। आपको डेल करने का नेमबर, 9-8-4-8-0-3-2-1-2-3 क्या सोच रहे हो। हाइटेक फैंसी नेमबर है न, वही कलेक्टर का नेमबर, फोन करो, यू आ जाएगा। सर में त्री टॉन पोलिस टेशन से ऐसे बात कर रहा हूँ, यहाँ एक रोडी शिटर आपका नाम ले रहा है। कर देशन ल्डान कर दो गाता। बहुत बहुत शुक्री यह रहा हैं, मुझे यहां से निकाले अहां। एक मैं ही हूँ क्या तुझे और कोई नहीं मिला चुड़ाने वाला साब अपने अपने वी एपी रिष्टदारं को बुला कर बेल ले लिए मैं तो सिर्फ आपको ही जानता हूँ ना इस लिए कहना प्रक्राइए यू फोल आइंदा मेरे सेल पर कॉंटर्ट बद कर ओके कलेक किसा कर दो कि अजया आई पाहर वहार जबकर शापिंगा अब लेस्में सुर्या कोई इसी नहीं मारा था तो तो यह ही है कंफाब यह ही है अरे कोई है अरे कोई है पुल जाओ इसको भुश्व भड़ा गुने आरे पुल जाओ बैठ जाओ इससे पहले डिपार्टमेंट कहें तो कुछ ऐसा था पोलिस वाले एक नंबर के फ्रोड रिश्वत लेने वाले और पब्लिक के लिए काम में नहीं आने वाले मंगर हमारे विनाएक राटोड जी जब से हमारे डिपार्टमेंट में आये तब से हमारा डिपार्टमेंट एक नया रंग ला लिया है पोलिस को पब्लिक इज़त देने लगी तुम लोग अपना काम हिम्मत से करो मैं हूँ तुमारे पीचे ये कहने वाला विनाएक राटोड जी आज रिटाइड होकर हमसे जुदा हो रहे है मुझे यकीन है कि सिर्फ मैं ही नहीं आप सब भी इन्हें विदा करते में बहुत दुखी होंगे सारा डिपार्टमेंट ड्राटोड जी पर आज फखर करता है क्योंकि इन्होंने अपनी सर्वीस में जो केसेस टेक अप किया हुने सॉल्व किया और सी बी आई को कोई चांस ही नहीं दिया अब मैं इनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि ये कुछ कहें इतना बड़ा फंक्शन आरेंज किया है मुझे बहुत खुशी हो रही है इतने सालों की सर्वीस में मैंने ड्यूटी बहुत ठीक निभाई है मगर अब मैं रेटायर हो रहा हूँ दिल बड़ा अजीब हो रहा है मेरे जुटी के समय में एक से एक खतरनाक मजरिमों को मैंने पकड़ा और उन्हें सजा भे दिलवाई है मगर आज मेरे बेटे की हतिया हो गई है ये किस ने किया और क्यों किया मैं इसका पता नहीं लगा सका मेरा बेटा बाप होने के नाते उसके लिए मैं कुछ भी अभी तक नहीं कर सका हूँ इतने सालों की मेरे पोलिस हो इस लगता है कि वेस्ट हो गई है अगर आप लोग मुझे कुछ आनर देना चाहते हैं तो मेरेजानने के बाद मेरे बेटे की हत्यकरण के इंक्वेरी आप लोग आप लोग जरौर करना वही मेरे लिए आनर होगा आप लोगों को छोड़कर जानने के लिए मेरा मन बहुत दुखी हो गया है हलो वो आपकी डिपार्टमेंट से हो नहीं सका वो एक रौडी से हुआ है इसलिए यहां बुलाया सूरिया केस में अगर कोई बड़ा आदमी हो तो आप एक्षन लेंगे कोई भी होने दो इम्मीडियर एक्षन लोंगा मैं अगर वो जेजी है तो होने दो क्या अगर कोई पोलिस आफिसर हुआ तो कॉलर पकड़ कर ले जाओंगा अगर वो करक्टर है तो अगर वो मुझरीम ह तो आप अपने बेटे को हद्करी डालकर रोड पर घसेटो यह क्या कह रहे हूं कि यह मेरे रोडी का काम है सूरिया के खातिल को पकने में मेरे ट्रीट्मेंट के बारे में खाहता ना उसका एविदेंस है मत परो मत परो कह दूँगा साब मैं रोडी हूं कांट राक पर मारता हूं कलेक्टर साब एक दिन उस फोटो में है सो आत्मी को मारने को कहा और इस मार पीट को वीडियो रिकार्डिंग करके देने के लिए भी कहा उन्होंने वैसे ही किया अब तक दीन कैसे दे दिया उनको सब कलेक्टर साब ने अपने बाई को ही मारने के लिए कहा ये बात अब तक मुझको मालम नहीं है हम सिर्फ लोगों को मारते हैं साब मडर नहीं करते अगर आपको मेरे बात पर शक्खे तो ये एक दिन पहले जब मैं बार पर गड़वरी किया तो पोलिस ने मुझको पकड अब आया करक्टर रगुराम यहां पर आया था क्या ये सैर आया थे सैर एक रावडिक शिटर को शूरटी देने के लिए आया थे माजी आप ये क्या कर रहे हो सहाब आज रिटार हो रहे ना उनकी मेजर उतारनी है इसलिए अब उसकी जरुराद नहीं हड़ जाओ ही इसलिए कमान सर्ट क्या जी क्या हुआ अब नहीं हो सकते ही येद草º झा से आया-झा कि अधर आप तुम्हारी माजी होश को वेडियों से होस्पिटल ले जाओ आज मेरे पिता जी विनाएक राठोड जी रिटाइड हो रहे हैं शाम में चोड़ा सा फंक्षन है आप सब को उसमें आना है अकेले नहीं पैमिलिस के साथ आईए आप भी जरूराना हाँ तुम भी अपनी फैमिली को लेकर आओ ओके से यस क्या है यह अर्स्ट वारंट कलेक्टर को अर्स्ट वारंट हम ख्र्सक प्रोम तुम को ङलाए भी आपकेर को ऊपनीव वारंट कर दो कर दो दो कर दो दो कर दो कर दो कर दो एंग थाइब पर शॉड़ कर दो अज़ नही तो कर दो दो और मारिये, मारिये, क्यों सोच रहे हैं, आपका बेटा हूं मैं, बेटा होने के ना थे, कई सालों के बाद आज मार खा रहा हूं मैं, बहुत खुश हूं मैं, और मारिये, और मारिये ना, सूरिया पैदा होने से पहले, आपका प्यार मेरे लिए था, आप बश्पंस लेकर मुझे, आपने सूरिया के पैदा होने तक, आपने मुझे कभी दूर हटने नहीं दिया, अपने सीने पर सुना लेते थे कभी आप मुझे, आपका सूरिय जब पैदा हो थो वो आपको इतना प्यारा क्यों हो गया अनात पला दिया मुझे क्यों मुझे समझ नहीं या ला यह बात क्यों समझ नहीं सक्या मेरी मा वह भी समझ नहीं सकी क्यों मुझे ही मिलना चाहिए था वो प्यार बगर नहीं मिला मुझे नहीं तो किसे भी नहीं वो कौन है बीच में बाट लेने वाला उसे प्यार नहीं मिलना चाहिए इसके लिए उसे दुनिया में नहीं रहना चाहिए उसलिए मेरा भाई आपको पैदा हुआ सो दूसरा बेटा मेरा दुश्मन मैं नहीं उसे मार दिया है जाईए जो चाहते हैं कर लीजे जाईए तर्टी वाईयर्स की सर्विस में मुझरिमों को पकड़ कर पनिश्मेंट अभी तक देते आए हैं रेटार्मेंट का वक्त आया तो ये आपका बेटा निरपरादी को पकड़ कर आप जो सजा दे रहे हैं ये बिलकुल अजलत है इतने सालों में आपने जो नाम कमाया उस पर तुको तुम जैसे माबाब मुझे नहीं चाहिए जाओ जो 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 और मरता है क्या मारो जिस बेटे को हम अपने चाहती से लगा के सुलाय करते थे आज उसी बेटे को तुमें कुत्ते की तरह मार के आ रहे हो ना तो उनों को इसी खोक से जनम दिया था मैंने एक बेटा बुरा निकला और दूसरा इस दुनिया में ने अब हम उसे वापस तो नहीं ला सकते कम से कम जो हैं हमारे पास उससे तो बचा सकते हैं आप तो पुलिस वाले हैं अगर आप मर जाते हैं तो पुलिस वाले आपको सला में देखकर आपकी चिता जला देते हैं अगर मैं तो एक साधरन मा हूँ ना मेरी चिता को जलाने के लिए मुझे मेरा रगु चाहिए बस हमारी शादी के बाद आज तक मैंने आपसे कुछ नहीं मांगा लेकिन आज मैं आपसे कुछ मांगती हूँ मेरी रगु को पास ही मत दीजिए मैं कानुन तोडने के लिए नहीं खेती बस इतना चाहती हूँ कि रगु को कुछ नहीं होना चाहिए आप कुछ भी कर लीजिए अगर उसे कुछ हो गया ना तो मैं जिन्दा नहीं रहोंगी आपकी मिनक्षी आपकी नहीं रहेगी देख लेना आप जो तुम्हारे मन में है वो तुमने कहे दिया मिनक्षी सूरिया हमारा छोटा बेटा रगु का सगा भाई उसने उसे उसने गलत किया मागर वो तो हो चुका है ना उसके बारे में अभी आप कुछ मत सोचिये मैंने तो अपने दिल को एक बत्तर बना दिया अभी शबाश प्रिया जला लो जला लो मा इस घर को नहीं छोड़कर मैं इधर ही क्यूं बेटा हूं तुझे मालूमा अभी यह जो तुम कर रहे हो वो नहीं होना है कहकर सूरिया का खातिल कोई और नहीं उसका बाई है यह बात जानकर तुम सूसे कर रहे हो मा कितनी बेवकूफ हो क्या तुम ये बात नहीं जानती कन्यिका की पती को जब लोगों ने मार दिया था तो उसने सूसे नहीं किया बलके उस पूरे गाउं को ही जला दिया उसने पोलीस लोगों को कानून में कितने लोपोल से सब पता है माँ वो एसी अपने बेटे को अच्छा है केकर नहीं चुड़ाने माँ अगर मैं चाहू तो उसका सर ला सकता हूँ मगर ऐसे नहीं जिसने मार खाया है उसे ही मारना है तुमारी शादी के लिए तुमारे हाथों में महंदी लगा ना था मगर आज मैं तुमारे हाथों में एक रिवालवर देने के लिए मजबुर हूँ आज कोट जो जेजमेंट देगी उससे कोई मतलब नहीं जब तुमारे रिवाल्वर से निकली हुए गोली उस कलक्टर के तुकड़े वुड़ाएगी तब मुझे सुकुन आएगा वोही असली जेजमेंट होगा अगर वो तुमारी गोली से बचकर बाहर आ गया समझो तो मेरा आदमी उसके तुकड़े तुकड़े कर देंगे ये तो होना ही है मिस्टर रगू आपके इस अदलत में दोश्य होने के सारे सुबूत मौजूद है अगर आप अपनी सफाई में कुछ कहना चाहते हैं तो कहिए मेरे भाई को मैंने नहीं मारा है वो वो मेरे अपने माता पिता है इन्हें बच्चा चाहिए कह कर दुनिया के हर एक मंदिर में प्रार्थना की थी इन्होंने इनको भगवान ने भीक दे दी वो भीक मही था उन लोगों का प्यारा बेटा मही था मुझे दस साल आने तक उन लोगों की आखों का तारा कोई और नहीं मही था मेरे लिए यह सब कुछ थे मैं भी इनका था मुझे दुनिया से मतलब ने इन्होंने जो प्यार मुझे बाटा उसी को मैंने जिंदगी समझ लिया लेकिन मुझे दस साल होने के बाद और एक बेटा पैदा हुआ था उसके बाद मैं कौन हो गया मुनसिपल कुंडी से उठाई जैसा हो गया थो मैं मुझे यहनाच जैसा देखने लग गए थे अपने भाई को मारना मैं अभी भी गलत नहीं मानता यो राउनर क्योंके उसका कारण तो ये लोग है जो प्यार मुझे अपने माता पिता से मिला है उसका किसी को भागेदार बनाने के लिए मैं कभी तैयार नहीं था अपने माबाप के लिए अपने अंदर जो प्यार मैंने बढ़ाया था वो अंदर ही अंदर जहर बनता चला गया उस दिन की राह देखता रहा मैं कि कब उसे मैं खतम कर सकता आया एक दिन वो मौका मुझे मिल गया उसका इस्तिमाल मैंने कर लिया गलत नहीं समझा था बहुत घुसा था कितने सालों से था वो मेरे अंदर अंदर ही अंदर जलता रहा मेरे पिता के हाथों से मुझ जैसे बेटे को मौत चाहिए हमारी मा भी रहना उदर यही मेरी आखरी खाइश है युवर अनर ए चुप रहे जो मनमा है वो बखके जा रहे हो जैस साब क्या मैं उसे एक मिनिट बात कर सकती हूँ क्यों रहे क्या हम तुमे कोई कच्रा कुंडी से अन्ना थे कहकर उठा कर लाए थे क्या तुझे दिल नहीं है क्या क्यों रहे पिता जी के हाथ तो मरेगा और यह चाहता है कि मैं वो दिखू क्या तु जानता है कि मा का अर्थ क्या होता है एक बेटे को जनम देने के लिए उन्हर जनम लेती है एक और अक्या यह बात तुमें पता है अपने पीछे पढ़ने वाले मर्द को चलो जाओ कहकर अपने बेटे की तरफ अगर नहीं चाहिए कहो बेटो बेटे को नहीं चोड़ती अरे एक परिंदा भी अपने उड़ने वाले बच्चो को चोड़कर अपने चोटे बच्चे को दाना किलाता है क्या ये भी नहीं मालूँ अरे तो तु ये भी बूल गया कि वो तेरा अपना बाई था उस पर तुझे इतना भी रहम नहीं आया बदमाश अरे क्या यहीं देखने के लिए मैं जिन्दा हूँ मुझे मारता तो बैतर होता अरे एक बेटे को दूद पिला करके दूसरे को पानी पिलाया था मैंने क्या रे एक मां को अब ये तक नहीं समझ पाया रे तू तू जा रे तू जब तू हमारे गोद में आया था तो कितने कुश हुए ते अगली जनम में मां होकर पैदा हो जाओ मा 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 यूर उनर मेरा नम सुरिया है मेरा भाई रगू ने मुझे मार दिया कहकर ये केस चल रहा है लेकिन मैं नहीं मरा मैं जिन्दा हूं यूर उनर सुरिया सुरिया अजय क्या ये सबना तुनिंग असल में क्या हुआ मैं बताना चाहता हूं कैस प्रुसीड हर एक साल अपने माता पेता का वेडिंग डे मनाना हम दो भाई डिसाइट करते इस साल कोड़ाई केनल मैं मनानी की सौचा मेरे माता पेता मैं छोटा होने की वज़े से मुझे बहुत चाहते थे ये मेरा बड़ा भाई बरदाश नहीं कर सका उसे मुझे पर कितना गुस्सा है ये कुड़ाई केनल जाने पर मालू हुआ क्योंकि उसने मुझे नीचे खाई में ढखेल दिया लेकिन मेरे भाग अच्छे थे किरते समय मुझे एक पेड़ का सहारा मिल गया फिर मैं किसी तरह से उपर पहुँचा बाद में जब मैंने ये देखा कि मेरा बड़ा भाई मेरे गिरने को कुछ गुड़ों की साज़िश बता कर अपने माबाप का प्यार हासिल करना चाह रहा है तब मुझे मालू हुआ कि वो मेरी मौझदगी में अपने माता-पिता के प्यार के लिए कितना तड़प रहा था अपने माता-पिता से मैं कुछ ही दिन दूर नहीं रह पाया हूँ लेकिन मेरा बड़ा भाई बीस सालों से उनसे दूर रहता आया है अब आप ही कहिए ये कितने तड़पा होगा इस दुनिया में अच्छे माबाप रहते हैं मगर एक अच्छा भाई मिलना मुश्किल है मेरे भाई को मैं अच्छा मानता हूँ अगर मेरे जिन्दा रहने की बात भाई को मालूं पढ़ जाती तो वो बहुत तुकी हो जाता इसलिए मैं इतने दिनों तक भाई की खुशी के लिए सामने नहीं आया लेकिन आज मेरे इन्नोसंट भाई को बचाने के लिए आना पड़ा मैंने गलती की हूँ मैंने गलती की मैंने गलती की हूँ सूर्या मेरा बेटा सारे हालात सुनने और समझने के बाद अदालत इस नतीजे पर पहुंची है के रगों की मानसिक इस्तती ठेक नहीं रहने के कारण उसे जेल की सजा के बजाए हास्पिटल में इसका इलाज करवाने का आदेश देती है कर दो कि अवाद की करता है झाल झाल